शेषफल प्रमेय। अंक गणित में हम कैसे भाग देते थे, यह हमें याद है। उदाहरणार्थ, सात को दो से भाग देने पर तीन आता है और शेषफल एक बचता है। भाग के प्रत्येक हिस्से का एक नाम है। भाज्य, भाजक, भागफल, शेषफल। इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है। भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल जमा शेषफल। ठीक इसी तरह हम बहुपदों को भी विभाजित कर सकते हैं। उदाहरणार्थ, पांच एक्स की घात तीन जमा एक्स वर्ग जमा एक्स बटे एक्स, जहां हम मान लेते हैं कि x बराबर पांच एक्स वर्ग जमा x जमा एक, पांच एक्स की घात तीन जमा एक्स वर्ग जमा x के गुणनखंड हैं और पांच एक्स की घात तीन जमा एक्स वर्ग जमा x, पांच एक्स वर्ग जमा x जमा एक और x का गुणज है। अब देखते हैं कि शेषफल प्रमेय क्या कहता है। माना कि px ऐसा बहुपद है जिसका अंश एक या उससे बड़ा है। माना a कोई वास्तविक संख्या है। यदि px में रेखीय बहुपद x घटा a से भाग दिया जाए तो शेषफल pa बचता है। हम इसे ही शेषफल प्रमेय कहते हैं।